हेलो एंड नमस्कार, मेरा नाम ऋषभ सिंह और आप देख रहे हैं current affairs powered by Adda247। दोस्तों, जब से ही Bangladesh में Sheikh Hasina की गवर्नमेंट टॉप, टॉपल हुई है और Sheikh Hasina को लिटरली अपनी जान बचा के भारत भागना पड़ा, तब से वहां पर स्टेबिलिटी आई नहीं है। अ, उसके बाद नई इंटरिम गवर्नमेंट बनी और ये जो इंटरिम गवर्नमेंट बनी है, जो नई इंटरिम सरकार है Bangladesh में, इसमें कई सारी पार्टीज हैं। अ, जैसे एग्जाम्पल के तौर पर जो, अ, सबसे पुरानी जो अपोजिशन पार्टी थी Bangladesh की, वो इस इंटरिम गवर्नमेंट का पार्ट है, बीएनपी, फिर जमात पार्टी है। तो ये इंटरिम गवर्नमेंट जिसको लीड कर रहे हैं, जो, अ, जो केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर की भूमिका में है, अ, या जो केयर टेकर लीडर हैं इस वक्त Bangladesh के, जिनका नाम है Mohammed Yunus, तो अब ये, ये जो पार्टीज इन्वॉल्व हैं इंटरिम सरकार के बनने में, इनके जो आइडियाज हैं, इनकी जो प्रेफरेंसेस है, उसको अब कैसे ना कैसे करके फुलफिल किया जा रहा है। इसी के चलते डिसीजन लिया गया है कि जो अवामी लीग की, जो Sheikh Hasina की जो पार्टी थी जिसका नाम अवामी लीग था या लीग है, उसकी जो स्टूडेंट विंग है, उस, उस, उसका जो स्टूडेंट विंग है उसको बैन कर दिया गया है, उसको एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन बना दिया गया है या डेजिग्नेट कर दिया गया है। और ये कहा जा रहा है कि, अ, इस मूव के पीछे जो जमात पार्टी है इंटरिम सरकार में, उनका से रहा है, क्योंकि यही जमात पार्टी को, अ, जब Sheikh Hasina पावर में थी तो, अ, टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन जो है उसकी तरह डेजिग्नेट किया था। क्यों? क्योंकि बहुत सी वायलेंस, बहुत सी, अ, ऐसी एक्टिविटीज में इन्वॉल्व थी ये पार्टी जो कहीं ना कहीं Bangladesh समेत Bangladesh की जो नेबरिंग कंट्रीज हैं उनको भी हार्म कर रही थी। तो इस वजह से इस ग्राउंड पर जो Sheikh Hasina की सरकार थी उसने, अ, जमात पार्टी को, अ, टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन या उसको बैन किया हुआ था। लेकिन अब जब Sheikh Hasina की सरकार हट गई है, ठीक है, और नई इंटरिम सरकार बन गई है, तो इस वक्त ये अपने जो एजेंडाज हैं वो इस इंटरिम सरकार के बिहाफ पर, अ, फुलफिल किया जा रहा है। जैसे अभी मैंने आपको बताया कि स्टूडेंट विंग को बैन कर दिया गया, तो इस स्टूडेंट विंग के बारे में थोड़ा सा समझेंगे। साथ ही साथ अभी प्रोटेस्ट फिर से शुरू हो गए Bangladesh में, प्रोटेस्ट बंद नहीं हो रहे हैं, प्रोटेस्ट फिर से शुरू हो गए हैं। और प्रोटेस्ट ये हो रहा है कि ये जो सो कॉल्ड स्टूडेंट ग्रुप्स हैं, ये जो स्टूडेंट ग्रुप हैं, ये वापस से जो प्रेसिडेंट का पैलेस होता है ना, जो प्रेसिडेंट, जो प्रेसिडेंशियल रेसिडेंस है Bangladesh में, उसका घेराव करना शुरू कर दिया है। और मांग ये है कि जो प्रेसिडेंट हैं Bangladesh के, उसे भैया जल्दी से जल्दी रिजाइन करवाइए और इसको हटवाइए। क्यों? क्योंकि ये बोला जा रहा है प्रोटेस्टर्स के द्वारा कि ये जो प्रेसिडेंट अपॉइंट है, जिससे साल 2023 में अपॉइंट किया गया था, जो पार्लियामेंट से चुन के आया था, भैया वो Sheikh Hasina का आदमी है या Sheikh Hasina की पार्टी से इन्वॉल्व हैं या उनके साथ हैं वो, इस वजह से उसको हटाया जाए। तो ये जो सो कॉल्ड स्टूडेंट्स हैं, ये प्रोटेस्ट का तरीका इन्होंने अपनाया हुआ है कि जितने भी अवामी लीग के मेंबर्स हैं या जो Bangladesh में जो इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, चाहे हम ब्यूरोक्रेट्स की बात कर लें, चाहे हम टीचर्स की बात कर लें, चाहे हम प्रोफेसर्स की बात कर लें, चाहे हम chief justice of supreme court की बात कर लें, अब चाहे हम प्रेसिडेंट की बात कर लें, तो ये लोग in the name of protest, in the name of students protest कर क्या रहे हैं कि डरा धमका के इन सभी पोस्टों को खाली करा रहे हैं और अपने बंदों को बैठाने की कोशिश की जा रही है, सो that पूरी की पूरी जो पावर है ये इंटरिम गवर्नमेंट के हाथ में रहे। तो कहीं ना कहीं एक एनार्की, भाई जो प्रोटेस्ट हुआ था उस प्रोटेस्ट का एजेंडा ये था कि Sheikh Hasina जो है वो डिक्टेटर हो गई हैं, वो Bangladesh में डिक्टेटर होंगे। लेकिन अब क्या हो रहा है कि जो इंटरिम सरकार बनी है ये अब एनार्की का इस्तेमाल करके जो इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल, जो सॉरी जो इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, नेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं Bangladesh में, वही सेम चीज अब ये इंटरिम गवर्नमेंट भी कर रही है in the name of students protest, in the name of protest. तो वापस से ये वॉर की जो ये जो प्रोटेस्ट का सिलसिला है वो शुरू हो चुका है। साथ ही साथ प्रेसिडेंट के साथ जो Army Chief हैं उनको भी हटाने की बात की जा रही है, ठीक है, उनको भी हटाने की बात की जा रही है, जो कि Mohammed Yunus चाह रहे हैं कि कैसे ना कैसे प्रेसिडेंट को भी हटा दिया जाए और साथ ही साथ Army Chief को भी हटा दिया जाए, सो that पूरी तरीके से जो पावर है वो इंटरिम सरकार के हाथों में रहे। क्योंकि इंटरिम सरकार का यह कहना है कि वो भैया पांच छह सालों तक इसी तरीके से इंटरिम गवर्नमेंट चलाएंगे और Bangladesh की पॉलिटी को, इकोनॉमी को पूरी तरीके से बदल देंगे। लेकिन Army Chief ने कहा कि देखिए भैया ऐसा नहीं होने वाला है, पांच छह साल का टाइम तो आप बहुत ज्यादा मांग रहे हैं भैया, ये ना हो पाएगा, पांच छह साल तो हम नहीं दे पाएंगे भैया, एक सवा एक साल में जो भी करना है करो, उसके बाद प्रॉपर इलेक्शंस होंगे, वापस से Bangladesh में जो इलेक्शंस हुआ करते थे वैसे होंगे। तो Army Chief, आर्मी का एक अपना जो ग्रुप है उनका एक अलग स्टांस हो रहा है और ये जो इंटरिम गवर्नमेंट है जिसे लीड कर रहे हैं यूनुस, इनका एक अलग स्टांस हो रहा है। तो दोनों के बीच में एक वर्चस्व है ना, वर्चस्व जो शब्द आप सुनते होंगे स्पेशली यूपी बिहार से अगर आप हैं तो वर्चस्व की लड़ाई चल रही है। और इस लड़ाई में हो क्या रहा है, इस लड़ाई में Bangladesh की जो आम जनता है, Bangladesh का जो डेवलपमेंट हो रहा था वो तो भैया धरा का धरा रह गया है। पहले डिक्टेटर को हटाया गया इन द नेम ऑफ कि भाई पहले Sheikh Hasina को हटाया कि भैया वो डिक्टेटर हैं, वो एनार्की हैं, और अभी क्या हो रहा है, अभी भी तो वही चीजें चल रही हैं कि भैया डरा धमका के लोगों को हटाओ। जैसे chief justice of supreme court Bangladesh के वो रिजाइन नहीं कर रहे थे तो उनको कैसे रिजाइन करवाया गया भैया, सुप्रीम कोर्ट का पूरा घेराबंदी कर दिया गया, इतने student protest, प्रोटेस्टर्स आके खड़े हो गए कि भैया रिजाइन करो, रिजाइन करो, आदमी है डरेगा ही, रिजाइन कर ही देगा। तो एनार्की का इस्तेमाल करके यही गवर्नमेंट फिर से वही चीज कर रही जो प्रोटेस्ट करके ये सरकार बनाई थी। तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट खेला चल रहा है जो कि आपको समझना होगा, जो कि मैं आपको इस इस वीडियो में बड़ी आसान भाषा में समझाने की कोशिश करूंगा। तो चैनल को अगर भाई आप लोग ने सब्सक्राइब नहीं किया ना तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन बिल्कुल नॉन बाइस तरीके से जो एक्चुअल में हो रहा है, जो रिपोर्ट्स आ रही वही आपको बताया जाता है, इधर उधर आपकी कोई इंफॉर्मेशन नहीं है। सो इसी वजह से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियोस अच्छी लगती है तो उन्हें लाइक और कमेंट्स भी जरूर से किया एंड शेयर, तो शेयर करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। तो अब आपको मैं बताता हूं थोड़ा सा ये जो आ, Sheikh Hasina गवर्नमेंट जो अवामी लीग की स्टूडेंट लीग, जो स्टूडेंट विंग है, उसका थोड़ा सा कॉन्टेक्स्ट आपको बताता हूं कि भैया Bangladesh छात्र लीग, ये नाम है, बीसीएल फुल शॉर्ट फॉर्म में नाम लेते हैं, इसको बैन कर दिया है, इसको टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन बना दिया है, बता दिया है। Sheikh Hasina थी तो जमात पार्टी को टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन बना दिया, जब Sheikh Hasina की सरकार हटी तो इंटरिम गवर्नमेंट बनी, उसमें जमात पार्टी भी है, तो उन्होंने भैया अपना इन्फ्लुएंस का इस्तेमाल करके अवामी लीग की स्टूडेंट विंग को भैया टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन बना दिया। यही चल रहा है अभी तो फिलहाल। अब कॉन्टेक्स्ट ये है कि ये जो student protest हुआ था और जब Sheikh Hasina भाग के गई, जब Sheikh Hasina लिटरली अपनी जान बचा के भारत भागी, तो इन प्रोटेस्टर्स ने पांच डिमांड रखी थी, ठीक है। इन प्रोटेस्टर्स ने पांच डिमांड्स रखी थी जिस पर यह कहा था कि अगर ये पांच डिमांड्स फुलफिल नहीं हो जाएंगी तो हम अपना प्रोटेस्ट एजिटेशन बंद कर देंगे। इन पांच डिमांड में से जो तीन इंपॉर्टेंट डिमांड्स हैं, पहली वो थी कि जो स्टूडेंट विंग है, जो <clears throat> अवामी लीग का जो स्टूडेंट विंग है, उसको भैया बैन कर दो, वो हो गया। उसके बाद जो प्रेसिडेंट हैं, ठीक है, प्रेसिडेंट शहाबुद्दीन, इनको भैया पूरी तरीके इनका रेजिग्नेशन कराओ। और साथ ही साथ 1972 से जो Bangladesh का संविधान चलता चला आ रहा है उसको अबॉलिश करो। तो ये पांच में से कुछ तीन इंपॉर्टेंट डिमांड थी जिसपे ये बोला गया कि भाई अगर आप ये चीजें करोगे तो हम अपना एजिटेशन एंड कर देंगे। तो पहला तो हो गया भैया, पहला तो टिक मार्क हो गया कि Bangladesh छात्र लीग जो कि स्टूडेंट विंग था अवामी लीग का, इसको बैन कर दिया। अब खेला चल रहा है इस पर कि भाई कैसे ना कैसे करके प्रेसिडेंट को रिमूव करो। ऐसा क्यों हो रहा है ये भी मैं आपको बताऊंगा, कॉन्टेक्स्ट समझिएगा कैसे है। लेकिन थोड़ा सा मैं आपको बता दूं कि Bangladesh छात्र लीग के बारे में थोड़ी सी आप हिस्ट्री जान लीजिए, हो सकता है आपके एग्जामिनेशन में पूछ ले, क्योंकि ये सारी चीजें पूछी जा सकती हैं कभी कदार। तो इसको Sheikh Mujibur Rahman जो फादर ऑफ Bangladesh कहे जाते हैं, बट अब तो जो हमने प्रोटेस्ट में देखा कि भैया इनकी मूर्ति वूर्ति तोड़ दी गई, तो ये जो यंग जनरेशन है Bangladesh की शायद अपनी हिस्ट्री वगैरह भूल गए हैं या जो भी है। अभी तो हम यही कहेंगे कि Sheikh Mujibur Rahman जो Bangladesh को लिबरेट कराने में, आज़ाद कराने में एक इंपॉर्टेंट रोल निभाए थे, उन्होंने साल 1948 में पार्टी बनाई थी। तब Bangladesh बना भी नहीं था, तब Bangladesh क्या था, तब Bangladesh was known as East Pakistan. फिर इन द ईयर 1971 when Bangladesh got liberated, तब जाके 1971 में uh, जब ये वॉर खत्म हो गई तो इसके बाद इस uh, ना इस इसको नाम को ईस्ट पाकिस्तान छात्र लीग का नाम चेंज कर कर क्या लग दिया, Bangladesh छात्र लीग। तो समझ लीजिए कि इतनी पुरानी इस पार्टी की हिस्ट्री, मतलब 1948 भारत को आज़ादी मिली 1947 में और उसके ठीक एक साल बाद से ये पार्टी है। तो इतनी पुरानी है इस पार्टी का इतिहास, इस पार्टी का इतिहास इतना पुराना है और उसको आज जो है 2024 में एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन बना दिया गया है। तो Bangladesh अपनी ही हिस्ट्री को पूरी तरीके से तोड़ रहा है, पूरी तरीके से मरोड़ रहा है, ठीक है। अब देखो भैया, मैंने आपसे बताया कि पांच डिमांड रखी गई जिसमें प्रेसिडेंट को हटाने की बात चल रही है और प्रोटेस्टर्स ने देखिए इस तरीके से, अब देखिए ये जो तरीका है, ये जो प्रोटेस्टर्स हैं, ठीक है, ये जो प्रोटेस्टर्स हैं, ये सो कॉल्ड जो student protest कर रहे हैं, ये इस तरीके से डरा धमका के, ठीक है, पूरा का पूरा, जैसे chief justice of supreme court Bangladesh को हटाना था, ठीक है, तो पूरा सुप्रीम कोर्ट को घेर लिया। अब प्रेसिडेंट को हटाना है तो पूरी तरीके से प्रेसिडेंट हाउस को जो है वो घेर ले रहे हैं। तो अगर आप डिक्टेटरशिप के लिए प्रोटेस्ट किए थे, तो अब तो आप वही चीज कर रहे हो ना कि आप डरा धमका के जो इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है Bangladesh की, जहां जिससे Bangladesh में थोड़ी बहुत जो डेमोक्रेसी चल रही थी, आ, आप उसी को हटा रहे हो। अब वहां पर जितने भी पुराने लोग थे, ब्यूरोक्रेट्स हो गए, टीचर्स हो गए, प्रोफेसर्स, प्रोफेसर्स हो गए, एडवोकेट, जितने भी अवामी लीग के साथ एसोसिएटेड थे या अवामी लीग ने या Sheikh Hasina ने उनको अपॉइंट किया था, तो उनको अब हटाया जा रहा है और इंटरिम गवर्नमेंट के लोगों को बैठाया जा रहा है। यही कहानी चल रही है। अब देखो कहानी क्या है कि जो प्रेसिडेंट हैं, जैसे भारत के जैसे जो Bangladesh में प्रेसिडेंट हैं और जो Army Chief हैं, ठीक है, जो Army Chief होते हैं ना, ये आपका जो पावर लाई है ये प्रेसिडेंट ऑफ Bangladesh के पास है। तो अब क्या हो रहा है कि कहानी ये चल रही है कि जो Mohammed Yunus की इंटरिम गवर्नमेंट है वो ये चाह रही है, क्योंकि अब Army Chief ने कहा है कि भैया हमको तो एक डेढ़ साल का ही टाइम Army Chief ने दिया है, ठीक है, अब ये चाह रहे हैं कि हमारे पास लंबे टाइम तक सत्ता रहे। भैया सत्ता तो सत्ता होती है, कहीं की भी हो, सबको लंबे टाइम तक चाहिए। तो अब ये सोच रही है इंटरिम गवर्नमेंट, Mohammed Yunus जिसको लीड कर रहे हैं, इनका सोच ये है कि क्यों ना प्रेसिडेंट को हटाया जाए, प्रेसिडेंट को हटाने के बाद फिर हम आ, Army Chief, ठीक है, जो Army Chief है, जो Army Chief है इसको भी हटा देंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं इंटरिम गवर्नमेंट और जो Bangladesh की Army Chief है उनके बीच में कहीं ना कहीं कुछ कलेश चल रहा है। भैया देखो रिपोर्ट्स आई हैं कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का कहीं ना कहीं सपोर्ट था इस इंटरिम गवर्नमेंट को, या ये जो प्रोटेस्ट हुए Bangladesh में Sheikh Hasina को हटाने में, टॉपल करने में, ये रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग बोली जा रही है। तो अगर Bangladesh में प्रोटेस्ट हुए तो आर्मी का भी सपोर्ट था कि Sheikh Hasina की सरकार हट जाए, क्योंकि अगर आर्मी चाहती, किसी भी देश की अगर आर्मी चाहती और वो प्रोटेस्ट हो रहा है और अगर उसको ब्रूटली उन्हें सप्रेस करना था तो भाई हथियार, वेपन्स ये यूज कर सकते थे। Bangladesh की आर्मी भी इतनी छोटी मोटी आर्मी नहीं है, ठीक ठाक आर्मी है। तो अगर प्रोटेस्ट को रोकना ही होता और Army Chief चाहते या Bangladesh की आर्मी चाहती तो क्या वो प्रोटेस्ट को रोक नहीं सकती थी? वो रोक सकती थी। लेकिन जो आर्मी थी उनको भी ये चीज पसंद नहीं आई थी कि जो student protest हुए कोटा के बाद, ये जो कोटा वाला सिस्टम चला उस पर जो student protest हुए और जो Sheikh Hasina की सरकार ने गोली वगैरह चलवा दी, तो ये चीज आर्मी को भी नहीं पसंद आई थी, Army Chief को भी नहीं पसंद आई थी। तो इंटरिम गवर्नमेंट जो बनी, किसी के भी सपोर्ट से बनी, जो बनी उसमें आर्मी का भी तो रोल है ना, Bangladesh की आर्मी का भी रोल है, क्योंकि अगर Bangladesh की आर्मी चाहती तो प्रोटेस्ट को सप्रेस कर सकती थी, भले ही वो शायद और चीजें ब्रूटल हो जाती, लेकिन वेपन्स का इस्तेमाल करके, आर्टिलरी का इस्तेमाल करके भैया रोका तो जा सकता था ना, लेकिन Bangladesh की आर्मी ने भी नहीं रोका। तो कहीं ना कहीं Bangladesh की आर्मी भी ये चाहती थी कि नई सरकार बन जाए, लेकिन अब जो है एब्सोल्यूट पावर का खेल शुरू हो गया। एब्सोल्यूट पावर, जहां भी एब्सोल्यूट टर्म आ जाता ना भैया, वहां पर फिर चीजें खराब होने शुरू होती हैं। तो अब इंटरिम गवर्नमेंट को, ठीक है, जो Mohammed Yunus जिसे लीड कर रहे हैं, इनको चाहिए एब्सोल्यूट पावर, ठीक है, एब्सोल्यूट पावर। अब वो एब्सोल्यूट पावर कैसे आएगी? क्योंकि प्रेसिडेंट, क्योंकि जो Army Chief होते हैं, ठीक है, उनकी जो लॉयल्टी है वो प्रेसिडेंट को है, Bangladesh के प्रेसिडेंट को है। तो अगर प्रेसिडेंट को ही हटा दिया जाए और उनकी जगह इंटरिम गवर्नमेंट बैक्ड कोई आ, कोई बंदे को अगर प्रेसिडेंट बनाया जाए तो ऑब्वियसली बात है उसके बाद फिर Army Chief को भी हटा दिया जाएगा। लेकिन प्रॉब्लम ये आ रही है, प्रॉब्लम ये आ रही है कि प्रेसिडेंट को हटाएं कैसे भाई? प्रेसिडेंट तो पार्लियामेंट से इलेक्ट होके गया है, Bangladesh की पार्लियामेंट ने इलेक्ट किया, Bangladesh की पार्लियामेंट को तो खराब खत्म, मतलब वो कोई काम की नहीं, कोई डिसफंक्शनल हो चुकी है, ठीक है, डिसफंक्शनल हो चुकी है, लेकिन कोई प्रॉपर कानून नहीं है। तो अब इंटरिम गवर्नमेंट को ये नहीं समझ में आ रहा है कि किस तरीके से प्रेसिडेंट को हटाया जाए। तो अब इनका डिमांड ये आ रहा है इन student protest का कि भैया कॉन्स्टिट्यूशन को ही बदल दो, हफ्ते भर में कॉन्स्टिट्यूशन को बदल दो और कैसे ना कैसे करके प्रेसिडेंट को हटाओ ता, ताकि हम अपने बंदों को बैठा सकें। तो <laughs> मतलब इस समय सिस्टम ये चल रहा है कि प्रोटेस्टर्स ने प्रोटेस्ट किया डेमो डिक्टेटरशिप डिक्टेटरशिप के अगेंस्ट। अब वो जब सरकार हट गई तो अब ये लोग जो नए लोग आए हैं ये भी एनआरकी का इस्तेमाल करके अपने अपने बंदों को बैठाने की कोशिश की जा रही है जितने भी इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है Bangladesh में। और लार्जर पिक्चर ये है कि Army Chief नहीं चाहते हैं कि आप इतने टाइम तक रूल करो, लेकिन इंटरिम गवर्नमेंट चाहती है कि भैया हमें पांच छह साल का टाइम दो, हम आराम से रूल करेंगे। तो इस वजह से कहीं ना कहीं एक कॉन्फ्लिक्ट, ठीक है, एक डिफरेंस ऑफ ओपिनियन देखने को मिल रहा है। इसी वजह से जो Army Chief है Bangladesh के भैया वो यूएसए गए हुए हैं। अगर यूएसए का सपोर्ट इंटरिम गवर्नमेंट को है तो वही यूएस का सपोर्ट आर्मी को भी तो होगा। भाई किसी भी देश की आर्मी के पास पावर होती है, तो अगर आर्मी चाहे, अगर आर्मी और ये इंटरिम गवर्नमेंट सेम पेज पे नहीं रहेंगी तो फिर क्या होने वाला है आगे चल के, आगे वाले, आगे चल के आने वाले समय में ये जो क्राइसिस है ये शायद और बढ़ जाए। एंड फिर हम देखेंगे कि शायद एक सिविल वॉर भी हो सकती है जहां पर शायद Bangladesh की आर्मी हो और इधर ये जो student protest कर रहे हैं या जो इंटरिम गवर्नमेंट की और डिफरेंट डिफरेंट जो पार्टीज हैं उनके मेंबर सामने आ जाएंगे। तो यूएस गए हैं Bangladesh के चीफ, Bangladesh के Army Chief, और अब वो वापस आएंगे 25 या 26 को। तो उसके बाद जो है वो कहानी में और ट्विस्ट आ सकता है कि कैसे कैसे चीजें बदली जाएंगी। तो अभी प्रोटेस्ट यही चल रहा है कि भैया कैसे ना कैसे करके प्रेसिडेंट को हटाया जाए। जब प्रेसिडेंट हटेंगे तो इंटरिम गवर्नमेंट बैक कोई कैंडिडेट आएगा, ठीक है, उसको बनाया जाएगा। उसके बाद फिर कोशिश की जाएगी कि Army Chief के भी, Army Chief के, Army Chief के रोल को भी खत्म करके उसकी जगह अपना कोई बैक्ड बंदा मिल जाए। और जो Bangladesh में रेडिकल्स हैं वो भी यूनुस को सपोर्ट करें, Mohammed Yunus को सपोर्ट करें। क्यों? क्योंकि जितनी डिमांड कर रही, करी जा रही, देखो भैया Sheikh Hasina जब तक पावर में थी तो Sheikh Hasina ने क्या किया हुआ था, Sheikh Hasina ने जो Bangladesh में ये जो एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप्स थे उनको कंट्रोल किया हुआ था, ठीक है, वहां पर एटलीस्ट टॉलरेंस लेवल था। लेकिन अब क्या हो रहा है भाई, जब से ही Sheikh Hasina की गवर्नमेंट गई है, आ, ये जितने भी रेडिकल ग्रुप्स हैं इन पर बैन हटा दिया गया है और ये लोग आप देखें कि माइनॉरिटीज पे किस तरीके से अटैक हुए हैं, दुर्गा पूजा के सेलिब्रेशंस पर कंडीशंस लगाई गई कि आप म्यूजिक नहीं बचा सकते हैं, आप ये नहीं कर सकते हैं, आप वो नहीं कर सकते हैं। तो टॉलरेंस लेवल Bangladesh में खत्म हो रहा है। जब Sheikh Hasina की सरकार थी तो एटलीस्ट वहां पर इन एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप को चेक किया हुआ था, ठीक है। Sheikh Hasina की गवर्नमेंट ने इन सभी इन सभी एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप को बैन भी किया हुआ था, कई लोगों को, कई लोगों की एक्टिविटीज को चेक भी किया हुआ था। तो इस वजह से कहीं ना कहीं एक पीस बना हुआ था, एक थोड़ी सी स्टेबिलिटी थी Bangladesh में, जो कि इंडिया के लिए भी अच्छी थी, क्योंकि अगर ये instability अगर Bangladesh में आएगी और Bangladesh में इस तरीके की एक्सट्रीमिस्ट जनता अगर होने लगेगी तो फिर पाकिस्तान और Bangladesh में अंतर क्या? भैया पाकिस्तान की जनता भी देखो तो क्या है भाई, उनके पास कोई लॉजिक नहीं है, बस एक्सट्रीमिस्ट बने हुए हैं, ठीक है, पूरी सोसाइटी उनकी एकदम चरमरा गई। तो ऐसे ही अगर चीज Bangladesh में भी हो जाएगी तो एक तो पाकिस्तान हम देख ही रहे हैं, दूसरा इधर ईस्ट में भैया Bangladesh भी आ जाएगा। तो Sheikh Hasina ने क्या हुआ था कि Sheikh Hasina के टाइम पर इन एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप को रोका गया था, लेकिन अब ये जो इंटरिम गवर्नमेंट बनी है ये इन्हीं सब एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप के सपोर्ट से बनी है। तो जिस जिन जिस गवर्नमेंट का सपोर्ट ही इस एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप के जरिए चल रहा है, तो क्या उन एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप की एक्टिविटीज को रोका जाएगा? नहीं रोका जाएगा। इसी वजह से आने वाले समय में ये प्रोटेस्ट और बढ़ सकता है। और ये जो रेडिकल्स हैं, जो Bangladesh में रेडिकल्स हैं, ये एक्सपेक्टेड है, बहुत से जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट्स ने बोला है कि अगर जो इंटरिम गवर्नमेंट है वो इन एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप को अगर सपोर्ट करना बंद नहीं करेगी, इनकी एक्टिविटीज को या इनकी एक्टिविटीज को चेक नहीं करेगी, तो आने वाले समय में हो सकता है कि Bangladesh में भी इस तरीके की अनस्टेबिलिटी, प्रोटेस्ट, ठीक है, मे बी सिविल वॉर या जो एक डेमो डेमोक्रेसी तो वहां पे भी साइड लाइन है, ठीक है, अभी तो यही सारे प्रोटेस्ट चल रहा है और हटाया जा रहा है, डराया जा रहा है, धमकाया जा रहा है, और आने वाले टाइम में हो सकता है कि ओवर the decades Bangladesh की जो सोसाइटी होगी वो ज्यादातर एक्सट्रीमिस्ट हो जाएगी, जो कि भारत के लिए भी अच्छा नहीं है, खुद Bangladesh के लिए भी अच्छा नहीं है। तो बाकी डेवलपिंग स्टोरी है, जब Army Chief, Bangladesh के Army Chief वापस आएंगे Bangladesh, तो क्या क्या एक्टिविटीज होती है, क्या एक्शन होता है, वो तो आपको समय के साथ पता चलेगा और इस चैनल पर भी पता चलेगा। तो इस वजह से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियोस अच्छी लगती हैं तो वीडियोस पर लाइक करिए, कमेंट करिए। जिस भी ग्रुप में आप एडेड हैं, चाहे टेलीग्राम हो, व्हाट्सएप हो, उसको उन उन ग्रुप्स पर इन वीडियोस को शेयर करिए, सो that reach बढ़ सके और ज़्यादा से ज़्यादा लोग इन्फॉर्म्ड हो सके। तो इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं। जय हिंद, जय भारत।